हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं कविता और मेरे किचन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। हमेशा की तरह फिर से मैं आप लोगों के साथ एक नई स्वादिष्ट और आसान रेसिपी लेकर आई हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरे वीडियोज़ अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ वीडियो को एक छोटा सा लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए देर ना करते हुए आज की मज़ेदार सी रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
तो ये बहुत ही टेस्टी सूजी का हेल्दी नाश्ता बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लगभग एक कप इतनी सूजी ली है। सूजी आप बारीक या मोटी कोई भी यहाँ पर ले सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, इसे एक मिक्सिंग जार में डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर थोड़े से बड़े साइज़ का मिक्सी जार लिया है। साथ ही में हम इसमें आधा कप इतना दही डालेंगे। जिस कप से हमने सूजी डाला है सेम उसी कप से मैंने यहाँ पर लगभग आधा कप दही डाला है और सेम उसी कप से हम आधा कप इतना पानी डालेंगे। मतलब एक कप सूजी के लिए आधा कप दही और आधा कप पानी का मैंने यहाँ पर इस्तेमाल किया है। सूजी या पानी नापने के लिए आप कोई भी कप या कटोरी यहाँ पर सेट कर सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, इसमें एक चम्मच इतना नमक डालेंगे। नाश्ता जो है अच्छे से सॉफ्ट और जालीदार बने इसलिए हम क्या करेंगे, इसमें एक चम्मच इतनी चीनी और एक चम्मच इतना तेल डालेंगे। सिर्फ एक चम्मच तेल का ही हमें यहाँ पर इस्तेमाल करना है। तेल डालने से काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट और जालीदार ये नाश्ता जो है बन के रेडी हो जाता है। तो अब हम क्या करेंगे, इसे पीस लेंगे। थोड़ी देर के बाद आप देख सकते हैं इस तरीके से बहुत ही अच्छा स्मूथ बैटर जो है बन के रेडी हो चुका है। जैसे कि हम डोसा वगैरह बनाने के लिए बैटर बनाते हैं ना, बस वैसे ही बैटर जो है मैंने बनाकर तैयार कर लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसे लगातार चलाते हुए लगभग दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से फेंटेंगे। इस तरीके से फेंटने से क्या होता है कि बैटर जो है हल्का फुल्का बन जाता है। साथ ही जब हम नाश्ता बनाएंगे ना तो वो भी बहुत ही अच्छे से फूला फूला और सॉफ्ट बनता है। सुबह की भागदौड़ में हर रोज़ नाश्ते में क्या बनाए ये सवाल रहता है और कम तेल में बच्चों के टिफ़िन या नाश्ते के लिए कुछ बनाना चाहते हैं तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके देखिए। बस एक कप सूजी से इतना ज़्यादा टेस्टी हेल्दी नाश्ता अगर आप घर पे बनाते हैं तो सभी आपकी तारीफ़ करेंगे। इस तरीके से मैंने लगभग दो से तीन मिनट के लिए इसे लगातार फेंट लिया और इसकी कंसिस्टेंसी भी आप देख सकते हैं एकदम परफेक्ट है। तो अब हम क्या करेंगे, इसे कवर करके दस मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि बैटर जो है यहाँ पर अच्छे से सेट हो जाए, क्योंकि हमने इसमें सूजी डाली है ना तो सूजी जो है अच्छे से फूल जाएगी। अगर आपके पास टाइम कम है और आप तुरंत इस नाश्ते को बनाना चाहते हैं तो पीसते समय आपको थोड़ा सा गर्म पानी यानी कि नॉर्मल पानी डालना होगा। इससे क्या होता है कि सूजी जो है बहुत ही अच्छे से जल्दी फूल जाती है। दस मिनट के बाद फिर से बैटर को चेक करेंगे और देखिए बैटर जो है यहाँ पर काफ़ी अच्छे से फूल चुका है। सूजी यहाँ पर अच्छे से फूल गई है और इसके कारण बैटर भी यहाँ पर हल्का सा गाढ़ा हो चुका है। नाश्ता जो है बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट और जालीदार बने इसलिए हम क्या करेंगे, इसमें एक छोटे चम्मच इतना इनो डालेंगे। इनो को एक्टिवेट करने के लिए मैंने यहाँ पर लगभग दो चम्मच इतना पानी डाला है। अब हम क्या करेंगे, इसे लगातार चलाते हुए अच्छे से मिक्स करेंगे। आप चाहे तो इनो की जगह में बेकिंग सोडा वगैरह भी इसमें डाल सकते हैं।
तो देखिए यहाँ पर इस तरीके से इनो डालने के कारण ये बैटर जो है काफ़ी अच्छे से फ्लफी हो चुका है। तो अब हम चलते हैं नाश्ता बनाने के प्रोसेस में। इसके लिए गैस ऑन करके मैंने पैन जो है गर्म होने के लिए रख दिया था। तो आज के इस वीडियो में मैंने यहाँ पर उत्तपम पैन का इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो नॉर्मल पैन के ऊपर भी इसे बना सकते हैं। पैन को मैंने पहले थोड़ा सा तेल लगाकर ग्रीस कर लिया था। अब हम क्या करेंगे, एक एक चम्मच जो है सभी बैटर खाँचों में डालेंगे। तो देखिए यहाँ पर इस तरीके से सिर्फ एक एक चम्मच बैटर का ही हमें यहाँ पर इस्तेमाल करना है। नाश्ता जो है और भी ज़्यादा हेल्दी बने इसलिए हम क्या करेंगे, इसमें कुछ बारीक कटी हुई सब्जियाँ डालेंगे। सब्जियों में हम क्या करेंगे, इसमें कटा हुआ प्याज, कटा हुआ टमाटर और थोड़ी सी बारीक कटी हुई शिमला मिर्च डालेंगे। आप चाहे तो अपने पसंद के अनुसार इसमें आलू या मटर वगैरह भी डाल सकते हैं। बच्चे जो है अक्सर सब्जियाँ वगैरह खाने में आलस करते हैं, तो इस तरीके के छोटे छोटे पैनकेक बनाकर आप इसमें काफ़ी सारी सब्जियाँ डालकर बच्चों को दे सकते हैं। इससे बच्चों का सेहत भी अच्छा रहेगा और साथ ही इस तरीके का नाश्ता जो है बच्चों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आता है। लास्ट में हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा कूटा हुआ लाल मिर्च डालेंगे। आप चाहे तो इसकी जगह में चिली फ्लेक्स वगैरह भी डाल सकते हैं। साथ ही में हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता भी डालेंगे ताकि ये नाश्ता जो है दिखने में और भी अच्छा लगे। और इसे कवर करके ना लगभग दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे, यानी कि जब तक इसकी ऊपर की लेयर जो है अच्छे से सूख ना जाए तब तक हम इसे पकाएंगे। दो से तीन मिनट के बाद हम नाश्ते को चेक करेंगे तो देखिए नाश्ता जो है यहाँ पर काफ़ी अच्छे से फूल गए, सब्जियाँ भी इसमें काफ़ी अच्छे से सेट हो चुकी है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा थोड़ा सा तेल डालेंगे और इसके बाद इस तरीके से धीरे धीरे पकड़ते हुए नाश्ते को ना हम दूसरी साइड सेकने के लिए पलट देंगे। और देखिए कितना बढ़िया कलर जो है इस नाश्ते में आ चुका है, एकदम ब्रेड जैसे फुला फुला और सॉफ्ट ये नाश्ता जो है बनके तैयार हो जाता है। अंदर से सॉफ्ट और ऊपर से क्रिस्पी, इतना ज़्यादा टेस्टी हेल्दी नाश्ता जिसे बच्चे देखते ही फिनिश करेंगे और हर रोज़ यही नाश्ता टिफ़िन के लिए बनाकर मांगेंगे। आप चाहे तो इसे और भी ज़्यादा हेल्दी बनाने के लिए इसमें चाहे तो चीज़ या पनीर वगैरह भी डाल सकते हैं। इससे क्या होगा कि एकदम पिज़्ज़ा जैसे स्वाद जो है इस नाश्ते में आ जाएगा। दूसरे साइड से भी नाश्ता यहाँ पर हल्का हल्का सा सेक चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, इसे प्लेट में निकालेंगे और सेम प्रोसेस से बाकी का सभी नाश्ता जो है इस तरीके से बनाकर तैयार करेंगे। इस नाश्ते को आप सुबह ब्रेकफास्ट में, बच्चों के लंच बॉक्स में, इतना ही नहीं तो शाम को रोटी सब्जी बनाने का मन ना करे तो तुरंत आप इस नाश्ते को बनाकर खा सकते हैं। टेस्टी होने के साथ साथ काफ़ी हेल्दी रेसिपी है, तो आप इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे कल ऐसे ही नई आसान और हेल्दी रेसिपी के साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।